मास्क रोस यह थोड़ा बोरिंग सेक्षन था तो यह हुई मेंजेगा है बेंगवाल से दिल्ली सिफ्ट हुई तब इसका प्रपोजल रखा गया है सेंटिमेंटली सरक्रोल गार्डन है करेंगayan अभी आसकी कम बेलिंदिन के आकारोज वाल है अधू आश्चाट करेंगे कि हम आज कहा जा रहा है आज बाहुत शील जगा रहा बहुत और यह सिर्फ मेरे हिरे श्क्रेंदैयों है यह पूरी इंडिया के लिए फेसर लेका हो तो ऐसी जगा जा रहे मतलब समझो को थोड़ा-थोड़ा सोचो जरह इमाइजन करो कि ऐसा क्या है जहां जा रहे हैं जो जगह है सब के लिए खास है ऐसा कुछ तो है तो हम बताएंगे, अभी निए बताएंगे, लिखिन हम बताएंगे जरूर यह बाल पीना, तो चलिए वह पर बिलेंगे, और वह बताएंगे कुछ न कुछ, चलिए फिर इसमें जब खुद टिकेट बुक करनी पड़ेगी वैसे यह हमारी टिकेट रही भाई यह हमारी टिकेट रही हमने दो कर लिया है मैं और भाईया है लेको जी बाहर ऐसी है यहां सम्म टिकेट कर वागा है उस तरफ से और बागी भीट तो बहुत अच्छी खासी है से कोटी च सब्सक्राइब करने का जो बैग लेकर आ रहे हैं उनके लिए इंट्री गेट है दिखने रहा बढ़िया से हां जल्दी आ रहा है कि लेको यारी में गेट से था हैं पर एंट्री थी हमारी और यह एक तरफ इदर है इंदर से में जाना है तो पसीनेशर के दोस्त हरवल गार अगजर लेको अगया जाना है कि अगरा सूखा पड़ा है तो तो करता है था हो यह तो करता है यह पाइद्ध देखोंगा पड़ा आया अगरे कर वीडियो देखे थे यार अच्छा इन और तो हर्वल गार्डेन नमें पैसे भीर है हरवल गार्डन है सुगंद वैसी आरही है तम यारवेदिक कितरा है पता नहीं क्या है यह गाजर है क्या अपलाना है मुझे नहीं पता भाई जरेनियम है देखो इसको क्यार कोड करके पड़ सकते हूं आप जरेनियम है यह वैसे सब का नाम लिख रखा है इनोंने यह कुछ कि और है उदर नाम उसका दिखा हो और है कि ये दिख एक मेथी ही है तक हम देखना नहीं क्या एक इट हूं कि इनका आधें हम सब्सक्राइद का घूल क्या है इवनिंडो पृम्स सब्सक्राइब है शांज2 खास है पता नहीं क्या क viktig मिल्त है मतलब पुडियमिला पुलिम् कितने बहुत सारा है देख लो सब को दिखाने सकते हैं ना कि सब डिफरेंट डिफरेंट टैप्स का वह है हरवल्स है इसारे फूल्स है हरवल्स में आप देख रहे हो उधर गुलाब भी है वह देख लो डमास्क रोज है मैं इसको फ्रॉब जूम करें दिखा देता हूं कि देख लो जी ऐसा है डमास्क रोज बैसे देहां पर कई वराइटीज है अब कुछ नए गार्डेस में जा रहे हैं अब मैं दिखाता हूं यह बहुत पुराने बर्गत के पेड़ हैं देख रहे हो इनकी जब यह जो दागे दागेस निकल रहनी चाहिए ना पेड़ बन जा देखो यह बहुत पुराने लग रहे हैं बर्गत के तृनें कुछ और पेड़ा यह साई जावन वामन午नक पेड़ा है रहारें कि इस की एसकी तेनियल रोपी जाती है इसके बीज में यह इसकी तेनियल रोपी जाती है मैंने सुना आए बहुत सारे हैं जी कि देनलोसा यह खिरनी का पेड़ है पता नहीं क्या खिरनी का इसका इंपोर्टेंस क्या मुझे तो नहीं पता भी यह यहां पर कुछ ऐसे पेड़ भी है जिनके टहनिया लगाई जाती है इनके बीज नहीं आते हैं इसे मैंने पहले बताया था हूँआ पिलखार मॉलसारी लो जी यह रहा है कुछ खराब हो रहा है कुछ मेंटेनिंस में नहीं है तो ठीक है अब यहां चलते हैं यह और चलते हैं पता नहीं निकलते हैं कुछ यह थोड़ा बोरिंग सेक्शन था है यह जूर बल रहा है लेकिन चलते हैं देखते हैं कुछ नया सक्सेंश नहीं हमने आट अब कर फॉरंटेंड का मजली लिया हमने अब देखते हैं कुछ और कर तो तो पॉरंटेंड देशा है ताई देखो यार में जगह हो गया ये ये हुई में जगह है ये ये रहा पा रहा रहा रेक्टेंगलर गॉर्डन अरे मैडम सॉरी देख रहो ये गुफा है भाई साब अंदर भी है कोई नहीं है भाई हमारे देश की धरोवर है ऐसी थोड़े नहीं बाई देखो हैं पर रिल्स सूट हो रहे हैं अब ये ये हमारा राश्ट्वति भवन मेंड बिल्डिंग जिसको पहले वासरा कहा जाता था और फिर बाद में इसको नाम चेंज करके गौर्डमेंट हाउस रखा गया फिर जब राश्ट्वति राश्ट्वति बने तो उनके समय में इनको नाम बदे के राश्ट्वति बन लग दिया गया इसाथ इस लॉन है और यह साथ सेंट्रल लॉन है लेकिन है दुनों में से कोई यह जो हमारी आर्किटेक्ट सर इड्मिल लुटेंट और बेकर ने बनाया था जब हमारी राश्टानी बेंगवाल से दिली सिफ्ट हुई तब इसका प्रपोजल रखा गया इस इस एरिया को लुटेंस देली का जाता है और यह राशिना पहाडी को काटर बनाया गया था यहां पर राशिना पहाड था उसे काट कर बनाया गया है बाकी इतिहास क्या बता है इचली भीड बहुत जाला है यह हमारी राश्ट्पति बन है चार फुलूर का है लगभग 330 एकर में टूटर बना हुआ है पूरा यह चार फुलूर का है इसमें 330 ए 340 रूम है और 2.5 किल्लीमेंटर कर एक गल्यारा कारिडॉर है और इसमें गई हॉल्स हैं त्री सर्किट में बटा हुआ है एक में में बिल्डिंग है दूसरे सर्किट में राश्ट्पति फवन वैसे नाम चेंज हो गया इसका कहा जाता है कि इसमें अभी हजार से ज्यादा रोजस के टैप से लेकिन मैंने जो पढ़ा है उसमें और धाइस हो है दोसो पचास पता नहीं क्या हाकिकत है लेकिन हम जो देख रहे हैं तो हजार तो नहीं मुझे लग रहा होगा लेकिन धाइस देखो सिनेमेटर किसका है तो अब हम इस बिल्डिंग को देखकर निकल रहे हैं नेक्स चलते हैं यह लॉंग गार्डेन है यहां पर देखो आपको गुलाब के कई ब्रैटिस मिल जाएंगे देख लो मैं नाम भी दिखा दूँगा देख लो कुईन इलजाबेथ आहां नजदीक में को है भी नहीं देखो यह ऐसा देखो जीसका नाम है मैं ठो खा रही है है कुकई पर जा आज में ठोला हूमा उर्जा नाम है मॉन्टेजज जुम्स बहुत सारे पोल्स कितने inadequalnız को नेमु को प्रेड़े हैं लाँ गार्टन का यह सिस्टम है अध्या वह सुंधा यह लेखों कितना सुन्दर लग रहा है ना बहुत सारे ऐसे हैं यार देखों कितने सुन्दर पूरे माक कस्वाइए इसका नाम बदाना को यार कमेंट करके लो भीड़ बहुत है देखो कितनी भीड़ है आगे भी बहुत भीड़ गई है भाई रोज फर्स्ट प्राइस इसका नाम लेंडोरा है लेंडोरा रेड रोजेस बहुत है यार कि अध्य देख लो बिल्कुल कलरफूल है यार संटीमेंटल यह सरक्राइब गाड़न है और यह टर्किस अर्किटेड्ट के से इंस्पार कर बनाया गया देखों वैसे कह सकतो थो मुगलों के अर्किटेक्ट से इंस्पार है बहुत जादा यह जून बेंख नों दिखाता हू आई मिठे क्या भुआ है तो देखो जी फूल तो भरमार है भाई ये अमनी तो दान है तो फूली के लिए तो जाना जाता है और सर एड्मिन लुडियंस का कमाल है ये सोच है उनकी कमाल का सोच है जो भी हो बढ़िया है मस्त तक गेट है यहांस निकल जा राम से भीड तो बह बाहर का ये महाल है अब बाहर भी अच्छा बहुत अच्छा है प्रेरी कैंटीन देख लो हम निकल चुके हैं अब चल रहे हैं खर केंटीन करप गया था ज्यादा कुछ था भी नहीं और बंद भी हो रही थी तुमसे बाहर खाएंगे कुछ में कुछ ये रहा हमारा हां अम अरी तुधन का ब्रह्मन राष्टपति भवन का ब्रह्मन अच्छा से किया स्टार्टिंग में थोड़ा सा कंफीज हो गया है वह बहुत दिन के बाद है था इस खातिर हुई कितना सुन्दर भी होया रहा है और अगर वीडियो अच्छी लेगे तो लाइक करना करना और जय हैं जय वारत बंदे मादरां बाइ